बबली, बबली चल्दी उठ जा, पूजा के लिए रोली लाना बूल गई, मैं फटफट से लिया डोली, क्या ममे, अभी तुम्हें चोटी बच्ची हो बबली, डोली नहीं, रोली, मंदर के लिए अरे यार, डोल उसे बोल दो न, डोल लो तूजा क्या यार ममे, जब से को तब चपल लेकरी हो जाती हो, जा रहा हूँ न, जा रहा हूँ न अरे बेटा, कलावा तो मैं भूली गई, जा, पास में दुकान है, फटर फट से लिया, जा बेटा एक बार बुड़ी हो जा, तब बताओंगा, लाता हो लो ममे, बेटा, फूल तो रही गए, ये आखरी है, तू बस ये ले आजा लो आ गई ग्यानवाली अंटी, अरे इसे क्या हो गया? क्या हुआ भाबी जी, कल समान नहीं लाये थे क्या? अरे क्या करें, कुछ न कुछ तो रही जाता है न नहीं जी, मेरा तो नहीं चूटता, मैं पूरी चकलिस बना के लेके जाती हूँ और जो जो समान लेती हूँ, उसे टिक करती रहती हूँ, इस तरीके से मेरा कोई समान भी नहीं चूटता हाँ, चालू तो तू है ही क्या? नहीं नहीं हम कह रहे थे, आप पहले नहीं बता सकती थी हमें हमने बच्चे की रेल बना रखी है चलो कोई नहीं, दिवाली में ध्यान रखेंगे आगे बेटा यहलो भूल अरे मेन समान ही भूल गए जाके 11 उर्पे का प्रशाद लेओ ना बेटा आंटी को भी तो देने जाओ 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 बेटी बेटी बेटा माचिस भी ले आना हाँ हापी नवरात्री तो अगर नवरात्री हमारी भागदौण में निकल जाए मोटिवेशन तो जली से वीडियो शुरू करते है ममी मेरे लिए चनल चली निकाल दो मुझे डान्या नाइट पे जाना है नाइट? करवेटो कहीं नी जाना क्या यार मम्मी बोलो ना पापची को कि मुझे जाने दे पापा ने मना कर दिया ना एक बार तो कर दिया आप कहीं नी जाना है डान्या नाइट तो होके रही चाहे कुछ भी हो जाए भाया हाजी मेडम बी-420 नाले वाली के लिकिये बराबर वाली घर का एड्रस नोट करो और जल्दी से अपना पोरे अपिस्तर बांद के आजाओ मुझे डान्या नाइट की डेकोरेशन करवानी है यह काम करो पचाज़ार एड्वांस देदो बाई तीज़ार रुपए काम होने के बात देदेना आ जाए पांक हाए क्या लूट मचा रखी है यार लेकिन डांडिया नाइट तो होकर ही रहेगी लो भाई कर ली मैने डांडिया नाइट की डेकोरेशन बडा आया सत्तर हजार मांग रहा था अब आप खुदी देख लो बिफोर आफ्टर आटी नमस्ते अरे वाँ बहुत अच्छी डेकोरेशन करवाई है तुमने पूरे 50,000 में होई है इतनी भी कोई खास अच्छी नहीं है हाँ अब तेरी तो कसरत हो रही है इस दुपट्टे के साथ और देख लोगों की आखे यार मैं क्या करूँ यह सेटी नहीं हो रहा है सेफ्टी पिन? मिला लहेंगा तो अल्रेडी टाइट है ना तो यह पकट देखो डांडिया नाइट में कभी भी दुपट्टा नॉर्मली रखोगे न तो वो गिरे गाई इससे अचा कि आप इसे इस तरह से टक कर लो और फिर फ्रीली इंजॉय करो अब कर जितना डांस करने यह तो बिना सेफ्टी पिन के हो गया आंटी मेरे से बैठानी जा रहा आप मेरे को यही ते दो में यही खा लूंगी कंजत में जाते टाइम अगर आप अनकंफर्टिबल और स्टिफ कपड़े पहनते हो तो उससे उठने बैठने में बहुत दिक्कत होगी इंस्टेड आप लाइटवेड फैप्रिक पैन और बालों को इक्तम नीटली टाइ कर लो इससे आपको कपड़ों और बालों की टेंशन ही नी रहेगी और आप एजिली इंजॉय कर पाऊगे अरे तुम लड़कियों के ब्यूटी शॉर्ट अगर खतम हो गयों तो हम कुछ खाना पीना कने चलके अरे गोलू दिस आइड कैसे करें कि कौन सी आंटी के घर पहले जाना है बच्चे उपर आजओ उपर आजओ बेटा यहां आजओ यहां आजओ अरे बच्चे आजओ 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 पता है ना अंटी पचास रुपे देती है जल्दी आजओ 100 रुपрь देगे ऐए आउपर अउपर आज़ो अउब को ओफिस जाने आज़ो आज़ो बेटा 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 हजार रुपे दोटा रुपे देगी जलदी आज़ो मिर पसाःजाभ पहले बेटा Пाँछ रुपे दोन आप गोड़ highest अटने में तो पर जादा पैसे देती है पर इसका मतलब यह थोड़ी है कि तू इतना बड़ा बॉक्स लेके आ जाएगी है अंटी एक और पॉलेथीन मिलेगी नहीं बेटा नहीं आई सी में टाल लो अरे यार यह तो पुरा गिच्पिच हो गया एसी घिच्पिच से बचने के लिए इशा एक पार्टिशन बॉक्स लेके आई थी जिसमें वो अपना खाना अलग-अलग रख रही है अब समझाया कि मैं ये डिंबा क्यों लेकर आई थी जब से मेरा मजाक उड़ाए जा रहे हो मजाक उड़ाए जा रहे हो अगली बार सेना मैं तेरे साथ ही चलूँगा यार देख ना कितनी गळ्मी हो रही है हाँ यार और इन लोगों जो देख कैसे पागलों की तरह डानस कर रहे है सही कह रही है सारी गळ्मी तो इन्हों नहीं मचा रकर है आ यार आओ, यू पूर पीपल, गर्मी लग रही है तुम लोगों का मेकप तो पांच मिनिट में बह कर पिखारी लगेगा हमारा कुछ नहीं होने वाला, तू अपना देख, समझी? मेरा मेकप तो इधर से उधर नहीं होगा तुमने वो ट्रेंडिंग रील नहीं देखी क्या जिसमें पानी में फाउंडेशन डाल कर लगाते है इससे मेकप लॉंग लास्टिंग रहता है डांस कर लेते हैं पहले, फिर देखेंगे की बिखारी कौन लगेगा मैं तो ठक गई ती गर्मी हो रही है अब देखो, बिखारी कौन लग रहे है इससे अच्छा तो तुम हमारा है है की कर लेती, तुमसे अच्छा तो हम ही लग रहे है तो अगर आपका मेकप भी शादी पाटियों में देर तक नहीं टिकता तो उसके लिए आप सबसे पहले फेस वाश करके अपनी स्किन पर आइस रप किया करो इससे होगा ये कि जो पोर से आप की स्किन की वो श्रिंक हो जाएंगी और ज्यादा ओयल प्रोड्यूस नहीं करेंगी जिससे कि आपका मेकप लॉंग लास्टिंग हो जाएगा अरे ये के अरे लिपस्टिक है अगर आपकी लिपस्टिक भी इस तरह से ट्रांसफर हो जाती है तो आप ये हैक कर सकते हो कोई भी लूस पाउडर ले करके उसके उपर इस तरह से डाब डाब करके लगाओ इससे आपकी लिपस्टिक ट्रांसफर प्रूफ हो जाएगी खु रखते हो और आपकी एनरजी बहुत लो हो जाती है तो आप इस तरह का डाइट चार्ट पॉलो कर सकते हो इससे आपकी दिन भर एनरजी इंटाक्ट रहेगी जैसे कि मैं 8 बजे गरम पानी में थोड़ा सा नीबू डालके पी लेती हूं फिर दो घंटे बाद 10 बजे फ्रूट खा लेती हूं जैसे स्वीट पटेटो समग पुलाव या कुट्टू की रोटी इनसे मुझे दिन भर एनरजी मिलती रहती है अगर फेस्टिविटीज में आपके पास पहनने कोई हेवी लेंगा नी है तो आप किसी भी प्लेन लेंगे को हेवी बना सकते हो बस उसके नीचे के कैन के पहन के और देख लो यह लेंगा कितना जादा है वियो रिच लुक दे रहा है कि नहीं इस हैक से आप भी अपने किसी नॉर्मल लेंगे को फलफी और रिच दिखा सकते हो तो कैसा लगा आपको हमारे या आज का वीडियो अफकोर्स कुछ सीखने के साथ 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 हो जाए तो मज़ा तो आता ही है ना तो गाइस मातरानी की नाम का एक लाइक तो बनता है ना और चैनल को सब्स्क्राइब भी कर देना और शेयर करना तो बिल्कुल में भूलना है अपी नवरात्री तो फिर अब हम मिलेंगे न्यू वीडियो की साथ अब तक ये लिए टेक